हेलो फ्रेंड्स आज मैं दिव्य घाट की पहाडियों पर बने विठ्थल भगवान की 60 फीट मुची परतिमा के दर्शन करने आया हूँ यह परतिमा दिव्य घाट की पहाड़ी श्रिंकला पर बनी हुई है और यह काफी ही मनमोहोग परतिमा है विठ्थल भगवान एक हिंदू देवता है जिनकी पूचा मुख्यत महरास्ट करनाटक गोवा तेलंगाना तथा आंध परदेश में होती है उन्हें आम तोर पर भगवान विष्णू या उनके अवतार कृष्ण की अभिवैक्ती माना जाता है भगवान विठ्थल अक्सर एक सावले यवा लड़के के रूप में चित्रित किये जाते हैं भगवान विठ्थल की पूजा अधिकतर मराथी लोग करते हैं पंधरपूर में भगवान विठ्थल का मुख्य मंदिर है जिसमें उनकी पतनी रखुमाई के लिए एक अलग अत्रिक्त मंदिर भी है इस संदर्ब में पंधरपूर को प्यार से भू बैखुंट भी कहा जाता है जिसका अर्थ पिर्थभी पर विष्णुजी का निवास अस्थान महरास्ट करनाटक और तेलंगाना के भक्त पंधरपूर में बिठ्थल मंदिर में ग्यानेश्वर तेरवी सताबदी के समय से आते हैं पंधरपूर के मुखे मंदिर में बढ़वा परिवार के ब्राहमन पुजारी पूजा विधी करते हैं इस पूजा में पांच दैनिक संसकार होते हैं सबसे पहले सुबह लगबग तीन बजे भगमान को जागरित करने के लिए एक आरती इसके बाद पंचा अमरित होती हैं जिसमें पंचा अमरित के साथ असनान्स शामिल है और मूर्ती को सुबह के भक्तों के लिए तैयार किया जाता है तीसरा संसकार एक और पूजा है जिसमें दोपहर का भोजन और मूर्ती फिर से तैयार की जाती है इसे माध्यानों पूजा के रूप में जाना जाता है आकरी संसकार सेजारती होती है जो रात दस के बाद भगवान को सोने के लिए की जाती है आकरी संसकार सेजारती है तो अभी भगवान विश्णु के विठल अवतार के दर्शन करने के बाद यहाँ पर मुझे एक टिला दिखा है और मैं अभी उसी तरफ जा रहा हूँ और मैं आपको दिव्या घाट के खूबसुरत पहाडी रास्ते का व्यू दिखाना चाहता हूँ और वहीं से कानिफनात मंदिर के दर्शन भी करवाओंगा सामने जो देख रहे हैं इन ही रास्तों से मैं उपर की तरफ आया हूँ ये रास्ते पूने से भी कनेक्ट होते हैं सामने जो पहाडी के उपर मंदिर दिख रहा है वो कानिफनात मंदिर है उस पहाडी पर ठीक उसके राइट में मैं एक साल पहले ट्रेकिंग करके गया था और वो ट्रेकिंग का वीडियो आप जरूर देखें उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा सी के साथ मैं अमिस सिंग दिव्यगार्ट की पहाड़ियों से इस वीडियो को समप्त करता हूं अमिस सिंग आप जय हिंग जय भागत